Jai Hind students, this is the fifth chapter, Water on the Earth. Earth पर कितना परसेंट वाटर है और उसका क्या उपयोग है, उसके बारे में हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। We have learned how most of the earth surface is covered by water. हम लोगों ने पढ़ा कि अर्थ सर, के सरफेस का कितना पार्ट वाटर है। तो हम लोग पढ़ा कि फोर्थ पार्ट, अगर मान लीजिए ये अर्थ है तो इसके थ्री पार्ट क्या है, वाटर है, और वन पार्ट क्या है, लैंड है। तो in fact there is more water on earth than land. अतः अर्थ पर अधिकतर हिस्सा क्या है, वाटर है, लैंड से अधिक वाटर है। All living things need water to live. सभी जीवित प्राणी को पानी चाहिए जीने के लिए। We need water just like we need food and air to survive. हमें वाटर उसी प्रकार आवश्यक है जिस प्रकार की फूड और एयर। जैसे हमें खाना ज़रूरी है और सांस लेना ज़रूरी है, उसी प्रकार हमें वाटर की भी ज़रूरत होती है। ओके, अब है इम्पोर्टेंस ऑफ वाटर, वाटर के महत्व। Water is one of the most useful natural resources. Water is the is one of the जितने भी यूज़फुल नेचुरल रिसोर्सेस हैं उसमें से वाटर बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक यूज़फुल रिसोर्स है। Humans and animals drink water while plants get water from the ground and air. Humans, womens and animals, मानव और जानवर सभी पीने के लिए पानी का उपयोग करते हैं, जबकि पेड़ पौधे जड़ से, जड़ के माध्यम से ग्राउंड से वाटर लेते हैं और एयर से भी वाटर वो लेते हैं। Apart from drinking, water is used for cooking, bathing, washing clothes and dishes and many other activities. पीने के अलावा पानी का उपयोग खाना बनाने में, नहाने में, कपड़े धोने के लिए, बर्तन धोने के लिए और भी बहुत सारे काम करने के लिए पानी का उपयोग किया जाता है। Water is important for growing crops. और फसल को ग्रो करने के लिए भी पानी की ज़रूरत होती है, इसीलिए तो हम लोग खेतों में सिंचाई करते हैं ना।
Electricity is also produced from water. और बिजली, इलेक्ट्रिसिटी मीन्स क्या होता है बच्चों? बिजली का भी जो प्रोडक्शन होता है, बिजली का जो जहाँ से उत्पादन होता है वो भी वाटर से ही किया जाता है। It is known as hydro electricity. इसे जो पानी से उत्पन्न बिजली को हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है। ओके बच्चों, अब यहाँ पर देखिए फैक्ट क्वेस्ट में कि only 2.5% of the water on earth can be used for drinking. जितना भी वाटर अर्थ पर मौजूद है उसका बस 2.5% वाटर ही पीने लायक है। ठीक है, बाकी पानी पीने लायक नहीं है। इसीलिए कहते हैं ना कि अर्थ पर पानी तो बहुत है लेकिन पीने वाला पानी का कमी हो रहा है। रीज़न यही है कि पीने लायक पानी की मात्रा कम है, इसीलिए हमें पानी का सोच समझ करके उपयोग करना चाहिए, बर्बाद नहीं करना चाहिए। Okay, forms of water. Water exist in nature in three forms. तीन फॉर्म्स में मौजूद हैं हमारे नेचर में water, solid, liquid and gas. अब ये सोचोगे कि वाटर कैसे सॉलिड हो सकता है, ठोस, और लिक्विड तो होता ही है, और गैस कैसे हो सकता है? बिल्कुल होता है। अब ये देखिए इस पिक्चर में frozen lake. Frozen lake means क्या होता है बच्चों? जमा हुआ झील, यानी कि बर्फ। बर्फ जो है वो वाटर का सॉलिड फॉर्म हो गया, और ये जो रिवर में बहता हुआ वाटर है तो ये हो गया लिक्विड फॉर्म। और जब घर में खाना बन रहा हो या वाटर बॉईल हो रहा हो, उससे भाप बन करके निकलता है। आप ये देख सकते हो यहाँ से भाप निकल रहा है इस पिक्चर में। तो ये क्या है? ये वाटर ही है जो गैस फॉर्म में है, गैसियस फॉर्म में है। Okay, the water we get from seas, oceans, rivers and lakes in is in the liquid form. जो भी हमें ओशियन से, सीज से, रिवर से, लेक से वाटर मिलता है वे सभी लिक्विड फॉर्म में मिलता है। When water becomes too hot, जब पानी बहुत अधिक गर्म हो जाता है, it turns into water vapour, वो भाप बन जाता है। The gaseous form of water, उसी भाप को गैसियस फॉर्म ऑफ वाटर कहते हैं।
When it cools down, जब ये ठंडा होता है, जब पानी बहुत अधिक ठंडा हो जाता है, it freezes and turns into ice, ये जम जाता है और जमकर बर्फ़ बन जाता है। और वो बर्फ़, this is the solid form of water, और वही वाटर का सॉलिड फॉर्म है। ओके बच्चों, आप यहाँ इसमें देख सकते हो, ये खुद खुद के लिए है, खुद से पढ़ना है और इसका एक्सपेरिमेंट घर में करना है। ओके, ये एक्टिविटी है। अब मान लो कि एक अगर पानी फ्रीज़र में डाल दोगे तो क्या होगा, आइस फॉर्म में होगा, आइस बन जाएगा। ये क्या हो गया, सॉलिड हो गया। और वाटर ही है सिर्फ ग्लास में लिए किसी भी चीज़ में, तो वो क्या है, लिक्विड है। और उसी को गर्म करना है गैस पर, तो उससे उस उसमें से निकलने वाला भाप, जैसे अच्छा ये भी अगर चाय पीते हुए किसी को देखते हो तो क्या होता है कि चाय से ऊपर भाप निकलता हुआ दिखाई देता है। वो भाप क्या है, वही है gaseous form of water. Okay, अब है सोर्सेस ऑफ वाटर। वाटर कहाँ कहाँ से हमें मिल सकता है? In nature we get water from various sources like rain, rivers, lakes, seas and oceans. हमें नेचर में, प्रकृति में बहुत प्रकार से वाटर मिल सकते हैं, बहुत जगहों से, जैसे कि बारिश से मिल सकता है, नदियों से मिल सकता है, लेक से, सीज से एंड ओशियन से। Water that is found underground is called underground ground water, sorry ground water. जो पानी, मान लीजिए बारिश होती है और देखते हैं कि रोड पर पानी जम गया है, आंगन में पानी जम गया है, फिर वो पानी जाता कहाँ है? वो पानी अंडरग्राउंड चला जाता है, ग्राउंड के अंदर, धरती उसे सोख लेती है। तो जो पानी स्टोर होता है धरती के अंदर उसे ग्राउंड वाटर कहते हैं। Man made hand pumps, tube wells and wells are used to draw ground water. और आप लोगों के घर में या आसपास कहीं भी देखते होंगे, कहीं पर हैंड पंप है, जिसको कि हम लोग ट्यूबवेल भी घर में बोलते हैं, चापाकल। तो चापाकल रहता है, वो चापाकल एक लंबे से पाइप के माध्यम से धरती के अंदर उस जगह तक पहुंचाया जाता है जहां तक उस लेयर तक पहुंचाया जाता है जहां पर वाटर मौजूद होता है। तो ग्राउंड वाटर को निकालने के लिए हैंड पंप का यूज़ किया जाता है। Dams and tanks are used to store water. और वाटर को स्टोर करने के लिए डैम्स और टैंक का यूज़ किया जाता है। Okay, अब है वाटर पॉल्यूशन। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कोई भी गंदगी से हम लोग बीमार हो सकते हैं, किसी भी प्रकार की गंदगी से, और वाटर हम लोगों के लिए पीने के लिए काफ़ी आवश्यक है। अब अगर वाटर को हम लोग पॉल्यूट करेंगे, पॉल्यूट मीन्स उसे गंदा करेंगे, तो क्या होगा? ये तो हमारे लिए हानिकारक होगा। The water that flows down and forms rivers from mountains is clean and pure. वो पानी जो माउंटेन से निकलकर सीधा नदियों में आती है वो बिल्कुल साफ और स्वच्छ होता है। But as it enters the plains it becomes polluted. और जैसे ही वो नदी से निकलकर प्लेन में, मतलब हिमालय से निकलता हुआ पानी बिल्कुल स्वच्छ है, जैसे ही वो प्लेन में आता है तो वो पॉल्यूटेड हो जाता है, दूषित हो जाता है। क्यों हो जाता है प्रदूषित? When various water bodies like rivers, lakes, oceans, seas and ponds get, get contaminated by the collection of harmful chemicals in them, it is known as water pollution. जब बहुत तरह के वाटर बॉडीज़ आपस में मिलते हैं तो उसमें जो हार्मफुल केमिकल्स ऑलरेडी मौजूद होता है, जो कि हम लोगों के माध्यम से ही उसमें डाला जाता है किसी न किसी वजह से, तो वो सभी पानी को गंदा कर देता है और इसी से पानी क्या हो जाता है, वाटर पॉल्यूटेड हो जाता है और पानी का गंदा होना ही वाटर पॉल्यूशन कहलाता है। Some of the causes of water pollution are, अब देखिए वाटर पॉल्यूशन के क्या-क्या कारण होते हैं, उसमें से कुछ कारण यहाँ पर मौजूद हैं। फर्स्ट है washing clothes and utensils, bathing animals and throwing waste in rivers and ponds. कपड़े धोना, बर्तन धोना, जानवरों को नहलाना, थ्रोइंग वेस्ट यानी कचरे को नदी में या तालाब में फेंकना, यानी कि नदी या तालाब में कपड़े धोना, जानवरों को नहलाना, कचरा फेंकना, इन सभी से वाटर पॉल्यूशन, पॉल्यूशन होता है। Harmful substances released from factories pollute streams and rivers. अब ये भी देखते हो कि जितने भी फैक्ट्रीज़ हैं, बहुत सारे फैक्ट्रीज़ का जो कचरा निकलता है, हार्मफुल सब्सटेंसेस उसमें से निकलते हैं, उसका नाला बना हुआ होता है जो कि किसी न किसी नदी से जोड़ दिया जाता है। उसके पास जितने भी नदी तालाब जो भी हैं उससे जोड़ दिया जाता है। तो वो क्या होता है कि फैक्ट्रीज़ का जितना भी हार्मफुल, हार्मफुल सब्सटेंस है वो बहकर नदी में मिल जाता है, जिससे नदी का पानी गंदा हो जाता है। इससे भी वाटर पॉल्यूशन होता है। Seas and next point, seas and oceans get polluted due to oil spills और लीकेज फ्रॉम शिप्स। अब देखिए, बड़े-बड़े समुद्र, महासागर, ये सभी कैसे पॉल्यूट होता है? ये होता है कि आप ये तो जानते हो कि तेल, जैसे कि अब मान लीजिए, अ, कोई शिप, शिप मीन्स क्या होता है? पानी में चलने वाला जहाज, वो फ्यूल से चलता है, ऑयल से चलता है, और वो ऑयल मानिए कि अगर उसके टैंक में लीकेज आ गया, उससे जो लीकेज होने वाले ऑयल हैं उससे भी वो ओशन और सीज पॉल्यूट होता है। ओके, अब है preventing water pollution. Water pollution से बचाव कैसे करेंगे हम लोग, कैसे कर सकते हैं? Some of the ways to prevent water pollution are, क्या है? तो plastic bags and other waste should not be disposed of in rivers and ponds और एनी अदर सोर्सेस ऑफ वाटर। जितने भी प्लास्टिक के थैले हैं या कोई भी कचरा है उसे पानी में नहीं बहाना चाहिए, ठीक है, रिवर या पॉन्ड में उसे नहीं डिस्पोज करना चाहिए या कोई भी वाटर बॉडीज़ में उसे डिस्पोज नहीं करना चाहिए। इससे भी हम अपने वाटर को पॉल्यूट होने से बचा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है factories should not be allowed to release harmful chemical waste into water bodies. किसी भी फैक्ट्री को अलाउ नहीं करना चाहिए, यानी आदेश नहीं देना चाहिए कि वो अपने हार्मफुल केमिकल्स वाले कचरे को वाटर बॉडीज़ में बहाए। यानी कि किसी भी फैक्ट्री को, फैक्ट्री के, आ, गंदगी निकलने वाले नाले को किसी भी वाटर बॉडी से, रिवर पॉन्ड से जोड़ने का आदेश नहीं देना चाहिए, उस पर बैन करना चाहिए। ओके, अब है क्लीन ड्रिंकिंग वाटर। अब पानी जो पीते हैं वो पानी कैसा होना चाहिए? बिल्कुल स्वच्छ होना चाहिए, अदरवाइज वे हमें बीमार कर सकते हैं। ओके, तो water from oceans and seas is not used for drinking as it is too salty. वो पानी जो कि ओशन का होता है, सीज का होता है, उसे हम लोग पीने के लिए यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि वो काफ़ी साल्टी होता है, मीन्स नमकीन होता है, खारा होता है।
तो पीने लायक पानी कौन सा होता है? Fresh water from rivers, lakes and water is purified, stored and then used for drinking. जैसे कि फ्रेश वाटर कहाँ से निकलता है? नदियों का और लेक का, और उस पानी को भी प्यूरिफाई करके स्टोर करके तब उसे पीने लायक बनाया जाता है। ठीक है। Filters are used to purify water. और वाटर को प्यूरिफाई करने के लिए क्या यूज़ किया जाता है? फिल्टर्स। ओके, फिल्टर्स का यूज़ किया जाता है वाटर को प्यूरिफाई करने के लिए, स्वच्छ करने के लिए, जर्म फ्री करने के लिए। Water is very precious. पानी बहुत ही बहुमूल्य है। We should save water. हमें पानी को बचाना चाहिए। Rain is one of the most important sources of water on the earth. Earth पर पानी का सबसे इम्पॉर्टेंट सोर्स है वाटर, सॉरी रेन। ठीक है, अर्थ पर वाटर का सबसे इम्पॉर्टेंट सोर्स है rain. During the rainy season, rainy season में यानी बारिश के सीजन में most of the rain water runs off the roads and terraces into drains. बारिश के मौसम में आप लोग देखते ही हो कि बहुत सारा पानी जो रोड पर बहता है और छत पर गिरता है, वे सब भी पानी कहाँ चला जाता है? ड्रेन में। ड्रेन मीन्स क्या होता है? नाले। नाला, नाले के द्वारा सारे, सारा पानी बह जाता है। We can store this rain water and use it later. हमें क्या करना चाहिए? हमें करना चाहिए कि रेन वाटर को स्टोर करना चाहिए, उसको प्यूरिफाई करना चाहिए, फिर उसका यूज़ करना चाहिए। और अगर पीने के लिए ना सही बट उसका इस्तेमाल हम कपड़े धोने में, बर्तन धोने में, सिंचाई में, सिंचाई मीन्स खेतों में पानी पटाना, उसमें तो उसका उपयोग कर ही सकते हैं। This is known as rain water harvesting. और इसी को बारिश के पानी को स्टोर करके उसको प्यूरिफाई करके उसका यूज़ करना, उसी को रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं। ओके, अब हम लोग एक बार रिकॉल करते हैं कि इस चैप्टर में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा। इस चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा सोर्सेस ऑफ वाटर, वाटर के सोर्स, और इसमें हम लोगों ने पढ़ा फॉर्म्स ऑफ वाटर, कितने फॉर्म्स में वाटर मौजूद है? तीन। कौन कौन सा? सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड कौन सा हुआ? Solid form of water ice, बर्फ।
और लिक्विड क्या हुआ? लिक्विड फॉर्म ऑफ वाटर, जैसे रेन कह सकते हो या रनिंग वाटर कह सकते हो, रिवर का रनिंग वाटर कह सकते हो। और गैसियस फॉर्म क्या हो गया? गैस हो गया वाटर वेपर, भाप। जब हम पानी को बॉयल करते हैं या खाना बनाने के समय में जो भाप बनकर उड़ता हुआ दिखाई देता है हमें, वही तो है वाटर वेपर, वही है gaseous form of water. Okay, और हम लोगों ने इसमें पढ़ा वाटर पॉल्यूशन। वाटर पॉल्यूशन क्यों होता है, क्या हो, क्यों होता है? Contamination of water by chemicals and harmful waste. Water pollution जो होता है वो बहुत सारे हार्मफुल वेस्ट, कचरे और केमिकल्स के पानी में मिल जाने से होता है, जो कि फैक्ट्री से निकलने वाले गंदगी या हम लोगों के घरों से निकलने वाला गंदगी, हम लोग के, हम लोगों के द्वारा फेंके गए कचरे के कारण, और जब ह्यूमन बीइंग जो है अपने एनिमल को नदी तालाब में जब नहलाते हैं या कपड़े धोते हैं तो ऐसे में क्या होता है कि वाटर पॉल्यूशन होता है। ओके, और हम लोगों ने ये भी पढ़ा कि सोर्सेस ऑफ वाटर जो कि नेचुरल सोर्सेस हैं। नेचुरल सोर्सेस कैसे हैं? जो कि रेन है, जो प्रकृति के द्वारा होता है, हम लोग बारिश तो करवाते नहीं हैं। रिवर्स, लेक्स, सीज, ओशंस और ग्राउंड वाटर, ये सभी नेचुरल सोर्सेस हैं। अब उसी में से मानव कुछ साधन लगा करके उसी नेचुरल वाटर को जो अपने तक पहुंचाते हैं, अपने यूज़ के लिए लाते हैं, तो उसे कहते हैं man made sources. Man made, man क्या कर सकता है पानी के लिए? तो वेल्स, कुआँ, कुआँ खुदवा सकता है, ट्यूबवेल लगवा सकता है, डैम्स बनवा सकता है वाटर को स्टोर करने के लिए। तो ये मैन मेड सोर्सेस हैं। ओके, नेचुरल सोर्सेज जो डायरेक्ट नेचर के द्वारा हमें वाटर मिलता है, जैसे rain, rivers, lakes, seas, oceans, ground water. Okay, thank you.